नमस्कार राजेश सर क्लाशस में आपका श्वागत है इस वीडियो में पलायन बेक किसे कहते हैं इस बात पर चाचा होगी तथा पलायन बेक के सुत्र को भी बताय जाएगा और प्रिथिवी पर किसी बस्तु का पलायन बेक कितना होता है तो देखिए पलायन बेक जिसे फेका जाता है तो वह प्रिथिवी के गुर्तवा करशन बलके करण कुछ उचाई से वापस प्रिथिवी पर लवटाती है जब किसी बस्तु को प्रिथिवी के तल से उपर फेका जाता है तो वह प्रिथिवी के गुर्तवा करशन बलके करण कुछ उचाई तक जाकर वापस प्रत्वी पर ला उटाती है यदि बस्तु का बेग बढ़ाया जाता है तो उचाई भी बढ़ जाती यदि हम बस्तु का प्रारंबेग बढ़ा दें तो जो उचाई होगी प्रत्वी तल से उसकी वो भी बढ़ जाती लेकिन यदि बस्तु को इतने बेग से भेका जाए कि वह पिर्थवी के गुर्थवा करशन छेत्र छोड़कर निकल जाए और वापस पिर्थवी पर ना आ सके यहीं बेग पिर्थवी पर उस बस्त का पलायन बेग होगा लेकिन यदि बस्त को इतने बेग से फेका जाए यानि बस्त को इतने बेग से प्रच्छेपित किया जाए फेका जाए कि वह पिर्थवी के गुर्तवा कारशनड छेतर से आ कारशनड छेतर छोड़कर निकल जाए बाहर निकल जाए और वापस पिर्थवी पर ना आ सके यही बेग पिर्थवी पर उस बस्तु का क्या काल आता है पलायन बेग तो हम पलायन बेग की परिवासा इस प्रकार देश रकते हैं वह निउन्तम बेग जिससे किसी बस्तु को पिर्थवी से फेकने पर वह पिर्थवी के गुर्थवा कर्षन छेत्र छोड़ कर बाहर चला जाता है तता पुने पिर्थवी पर वापस नहीं लाड़ता है पलायन बेग कहलाता है वह निउन्तम बेग जिससे किसी बस्तु को पिर्थवी से फेकने पर प्रचेपित करने पर पिर्थवी के गुर्थवा कर्षन छेत्र छोड़ कर बाहर चला जाता है या तो हुआ पिर्थवी के लिए लेकिन अन्य ग्रहों के लिए भी इसी प्रकार का पलायन बेग होता है अब देखे, पलायन बे का शुत्र पृत्वी के संदर में, तो पलायन बे का जो सुत्र होता है, पलायन बे को हम VE से प्रदर्शित करते हैं, पलायन बे को किसे? VE से प्रदर्शित करते हैं, क्योंकि इवान इसके विलास्टी, तो पलायन बे का जो सुत्र होता है, VE बराब अबर अंडरूट टू जी आर ए जी क्या है गुरत्वी तोरण जी क्या है गुरत्वी तोरण और आर ए क्या है प्रित्वी की तिर्जिया प्रित्वी की तिर्जिया ते हुआ प्रित्वी की तिर्जिया ते हुआ प्लायन बेक का शुत्र अब यदि हम जी का मान और आर का मान रखें तो किसी बस्तु के लिए अब देखें एक बात और ध्यान देजी यहां प्लायन बेक का जो शुत्र है उसमें किसी बस्तु की द्र इस सुत्र शे निकाल सकते हैं तो जी का मान आप जानते हैं 9.8 मीटर प्रतिशेकंड स्क्वार नौ सारी दो इन्टू 9.8 और त्रिजिया 9.8 मीटर प्रतिशेकंड स्क्वार और प्रतिवी की त्रिजिया जो होती है 6.4 गुड़े 10 घाते 6 मीटर और इसको यदि हम सरल करेंगे तो यह आ जाएगा 11.2 गुड़े 10 घाते 3 मीटर प्रतिशेकंड मीटर प्रतिशेकंड और इसको हम कीमी में बदलेंगे तो 11.2 कीमी प्रतिशेकंड कहाने का आर्थ है यदि किसी बस्तु को हम प्रतिवी तल से फेकें प्रचेपित करें और उसका वे कितना हो 11.2 कीमी प्रतिशेकंड है तो प्रतिवी के गुर्तवा कर्षन चेत्र को छोड़ कर बाहर चला जाएगा और वापस प्रतिवी पर कभी वापस नहीं आएगा नमस्कार